Welcome back guys, स्वागत है आपका Irshad Ali motivation and education channel के ऊपर। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे या हम यूँ कह सकते हैं कि हम पढ़ने वाले हैं Leydig cells के बारे में, राइट। कि Leydig cells होती क्या हैं, इनके स्ट्रक्चर्स क्या होते हैं और इनके फंक्शन क्या होते हैं, क्योंकि ये टॉपिक जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आप Bsc zoology में हैं और अगर आप MSc zoology में भी हैं या आप किसी भी स्ट्रीम में अगर आप साइंस के स्टूडेंट हैं तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं अगर आपका टॉपिक Leydig cell है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी टाइम को वेस्ट करते हुए। और उससे पहले आप लोगों से एक दरख्वास्त है कि अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि हमारे जो भी नए वीडियो आएँगे सबसे पहले उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके, राइट। तो चलिए शुरू करते हैं। सो, यहाँ पे सबसे पहले आपको दिखाई देगा Leydig cell का इंट्रोडक्शन, राइट। हमने आप लोगों के लिए इंग्लिश एंड हिंदी दोनों मिक्स करके नोट्स प्रिपेयर किया है। तो इंट्रोडक्शन अगर हम देखें तो आपको नज़र आएगा Leydig cells are essential and crucial cells located in the testis of, of the male gonads. इसका मतलब क्या है कि Leydig कोशिकाएँ जो होती हैं वो बहुत ही एसेंशियल एंड क्रूशल कोशिकाएं हैं, राइट, जो मेल गोनाड्स के टेस्टिस में पाई जाती हैं, ठीक है। Next, they are known as testicular interstitial cells and can be found between seminiferous tubules which contain Sertoli and germ cell. इसका मीनिंग क्या है? इसका मतलब ये है कि ये जो, अ, Leydig cell है, राइट, ये क्या करता है, टेस्टिकुलर इंटरस्टिशियल सेल्स के रूप में जाना जाता है और ये जो है सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स के बीच में पाए जाते हैं, जहाँ पे Sertoli cell and germ cell उपस्थित होता है या प्रेजेंट होता है, राइट। द नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, together this three cell types maintain spermatogenesis, control normal regulation and affect secondary sexual characteristics in male. इसका मतलब क्या है कि ये जो Leydig cell है ये थ्री टाइप्स के सेल्स ये कह सकते हैं कि स्पर्मेटोजेनेसिस को बनाए रखते हैं एंड हार्मोनल रेगुलेशन को नियंत्रित या कंट्रोल करते हैं। मेल्स में सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स को प्रभावित भी करते हैं। कौन? Leydig cells जो होते हैं, right. The next, Leydig cells are under hormonal regulation by the hypothalamic pituitary axis. These cells can be associated with some pathologic changes or cancerous malformations. क्या मतलब है इसका? इसका मतलब ये है Leydig cells hypothalamic pituitary axis द्वारा, राइट, हार्मोनल रेगुलेशन के अधीन है।
उसके ऊपर डिपेंड है। ये सेल्स कुछ पैथोजेनिक चेंजेस एंड कैंसर की विकृति से जुड़ी हो सकती है, राइट। तो ये सेल्स जो होती हैं कुछ पैथोजेनिक चेंजेस एंड कैंसर की विकृति से, यानी कि कैंसर के चेंजेस से जुड़ी हो सकती हैं, राइट। Then next है हमारा लीडिंग कोशिकाएं एक हार्मोन की उपस्थिति में टेस्टोस्टेरोन का उत्पादन करती हैं, राइट, जिसे हम कहते हैं एल एच। एल एच का मतलब है ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, राइट। इसे आमतौर पर लीडिंग सेल की इंटरस्टिशियल सेल्स के रूप में जाना जाता है। किसे? एल एच को। किसके रूप में जाना जाता है? इंटरस्टिशियल सेल्स के रूप में जाना जाता है। टेस्टोस्टेरोन एंड्रोजन के अंतर्गत आता है, जो कि मेल सेक्स हार्मोन का एक ग्रुप है। इस बात को आप याद रखना है आपको कि टेस्टोस्टेरोन क्या एंड्रोजन के अंतर्गत आता है एंड ये क्या होता है, मेल सेक्स हार्मोन का एक ग्रुप होता है, राइट। तो आप दोनों लैंग्वेज प्रेफर कर सकते हैं, इंग्लिश एंड हिंदी, जो आपको बेहतर लगे। Leydig cells शेप में पॉलीहेड्रिकल या हम ये कह सकते हैं पॉलीहेड्रल होती हैं और एक लार्ज प्रोमिनेंट न्यूक्लियस, एक इसिनोफिलिक साइटोप्लाज्म और कई सारे लिपिड से भरे वेसिकल्स पाए जाते हैं इसमें, राइट। इसलिए यहाँ पे लिखा भी गया इंग्लिश में कि Leydig cells are polyhedral in shape, shape में पॉलीहेड्रल होते हैं, display a large prominent nucleus and eosinophilic cytoplasm and numerous lipid filled vesicles, right. तो ये इसका इंट्रोडक्शन पोर्शन हो गया हमारा। आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं, नोट्स प्रिपेयर कर सकते हैं, लिख सकते हैं, याद कर सकते हैं, राइट। आगे चलते हैं हम। अब आता है हमारा structure, structure of Leydig cells, right. ये क्या होता है? Leydig cells seminiferous tubules के आसपास पाया जा सकता है, राइट, जो 10 सेल्स तक के ग्रुप बनाते हैं एंड लिपिड की मात्रा इनमें भरपूर होती है, right. Lipid content is abundant. Then next है हमारा है because these cells are responsible for testosterone production, right, they have features of steroid secreting cells including large and well developed smooth endoplasmic reticulum, large and numerous lipid droplets and significant numbers of mitochondria with tubulovesicular cristae. क्या मतलब? क्योंकि ये कोशिकाएं, because these cells, ये कोशिकाएं टेस्टोस्टेरोन उत्पादन के लिए जिम्मेदार हैं। इनके पास स्टीरॉयड सिक्रेटिंग कोशिकाओं की विशेषताएं यानी कि स्पेशलिटी या कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर्स हैं, जिनमें बड़े और अच्छी तरह से well developed smooth endoplasmic reticulum और लार्ज कई लिपिड ड्रॉपलेट्स एंड साथ में ट्यूबो वेसिकुलर के साथ सिग्निफिकेंट नंबर्स में माइटोकॉन्ड्रिया शामिल है। तो याद क्या रखना है हमें, यहाँ पे बड़े अच्छी तरह से यानी कि वेल डेवलप्ड एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पाया जाएगा और बड़े लिपिड ड्रॉपलेट्स पाए जाएंगे, ट्यूबोवेसिकुलर के साथ माइटोकॉन्ड्रिया शामिल है कई सारी नंबर्स में, बहुत नंबर्स में, राइट। इसके बाद हमारा another common finding in Leydig cells is lipofuscin which appears as multiple rounded irregular bodies representing accumulated lipid droplets in lysosome, right. क्या मतलब, लीडिंग कोशिकाओं में एक और, यानी कि Leydig cells में एक और आम, अ, लिपोप्सिन है जो कई राउंडेड इरेगुलर बॉडीज के रूप में दिखाई देती है और जो लाइसोसोम में संचित लिपिड ड्रॉपलेट्स को रिप्रेजेंट करता है, राइट। मैमेलियन Leydig cells एक पॉलीहेड्रल एपिथेलॉइड कोशिका है, यानी कि सेल है, जिसमें सिंगल एसेंट्रिकली रूप से स्थित ओवॉइड न्यूक्लियस पाया जाता है। एंड न्यूक्लियस में एक से तीन प्रोमिनेंट न्यूक्लियस होते हैं और बड़ी मात्रा में डार्क स्टेनिंग पेरिफेरल हेट्रोक्रोमेटिन होते हैं, राइट। इसके बाद एसिडोफिलिक साइटोप्लाज्म में आमतौर पर कई मेम्ब्रेन बाउंडेड लिपिड ड्रॉपलेट्स पाए जाते हैं और बड़ी मात्रा में स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जिसे हम शॉर्ट में एस आई आर कहेंगे, वो भी होता है। किसी न किसी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बिखरे हुए पैच के साथ कई एस आई आर यानी कि स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की स्पष्ट बहुतायत के अलावा, यानी कि बहुत मात्रा के अलावा, साइटोप्लाज्म के अंदर कई माइटोकॉन्ड्रिया भी पाए जाते हैं, प्रमुख हैं, राइट। अक्सर क्या होता है, लिपोप्सिन और पिगमेंट और रॉड के शेप की क्रिस्टल जैसी संरचनाएँ तीन से बीस माइक्रोमीटर डायामीटर, जिसे हम रिंकी क्रिस्टल कहते हैं, तो रिंकी क्रिस्टल के रूप में पाई जाती हैं, राइट। Then next है, सो इन कंक्लूजन का कोई ज्ञात कार्य नहीं है, यानी कोई वर्ग नहीं जितना हम लोग, लोगों ने अभी डिस्कस किया। तो सभी, अ, Leydig cells ट्यूमर के आधे से भी कम में पाए जाते हैं। एंड लीड, अ, एंड क्या होता है, Leydig cells ट्यूमर के डायग्नोसिस को सुनिश्चित करने के लिए काम आते हैं, राइट। एंड टेस्टिस के भीतर किसी अन्य इंटरस्टिशियल सेल्स में इन विशेषताओं के साथ एक नाभिक और साइटोप्लाज्म नहीं होता है, जिसमें आइडेंटिफिकेशन रिलेटिवली आसान हो जाती है। यहाँ पे हमारा आता है स्ट्रक्चर Leydig सेल का कैसे होता है। तो Leydig cells के आपको डायग्राम नजर आएँगे। ये जो आपको ब्लैक ब्लैक नजर आ रहा है, राइट, ये Leydig cells हैं, राइट। ये जो आपको नज़र आ रहा है ये वाला पोर्शन जो है गोल गोल जो है पिंक कलर में, ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स है। और यहाँ पे आपको नज़र आएगा वाइट फॉर्म में इंटरस्टिशियल टिश्यू। तो आप देख सकते हैं Leydig cells कहाँ पे प्रेजेंट है, राइट। सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स है यहाँ पे बीच में बिटवीन में प्रेजेंट है कौन, Leydig cells, राइट। आगे चलते हैं हम।
इसके बाद हमारा आता है डेवलपमेंट। डेवलपमेंट है क्या इसका? Adult type Leydig cell differentiated in the post natal testis. जो एडल्ट टाइप का Leydig cell होता है वो डिफ्रेंशिएट हो जाता है किसमें? पोस्टल नेटल टेस्टिस में एंड क्वेश्चन अंटिल प्यूबर्टी तक। तो यही चीज़ यहाँ पे हमने लिख रखी है कि एडल्ट टाइप की Leydig cells जो होंगी और पोस्ट नेटल टेस्टिस में डिफ्रेंशिएट करती हैं और प्यूबर्टी तक शांत रहती हैं। सो now next यहाँ पे they are preceded in the testis by population of fetal type Leydig cells from the 8 to 20 week of, uh, gestation which produce enough testosterone for masculinization of a male fetus, right? तो प्रेगनेंसी के आठवें से बीसवें वीक के दौरान Leydig cells जो होती हैं गेस्टेशन के दौरान इनफ मात्रा में टेस्टोस्टेरोन को प्रोड्यूस करती हैं, जिस जो कि मेल्स में या मेल्स फिटर, फीटस में मैस्कुलाइजेशन के लिए ज़रूरी होता है, राइट। तो यहाँ पे वही बातें लिखी हुई हैं। Then next आता है हमारा टेस्ट, Leydig cell का फंक्शन क्या होता है, Leydig cells क्या वर्क करती हैं। So Leydig cells primary source है टेस्टोस्टेरोन की या एंड्रोजेंस की मेल्स के अंदर, right. So this physiology allow them to play a crucial role in many vital physiological process in males. इसी वजह से इसकी जो फिजियोलॉजी है ये बहुत ही क्रूशल हो जाती है और बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है मेल्स के फिजियोलॉजिकल प्रोसेस में, right. Including sperm production of spermatogenesis, spermatogenesis में जो स्पर्म का प्रोडक्शन है वो, controlling sexual development and maintaining secondary sexual characteristics and behaviours. So ये सारी चीज़ें जो होती हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं ये शाम, अ, शामिल हैं Leydig cells के फंक्शंस में, राइट। सो दोबारा से देख लीजिए, Leydig cells मेल में टेस्टोस्टेरोन या एंड्रोजन का प्राइमरी सोर्स है। यह फिजियोलॉजी, फिजियोलॉजिकली, अ, मेल्स में कई वाइटल फिजियोलॉजिकल प्रोसेसेस में क्रूशल रोल निभाने की अनुमति देता है, जिसमें स्पर्म प्रोडक्शन और स्पर्मेटोजेनेसिस, सेक्सुअल डेवलपमेंट को कंट्रोल करना और सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स को, उनके बिहेवियर्स को बनाए रखना भी शामिल है, इंक्लूडेड है, राइट। आगे नेक्स्ट है, this crucial function start with androgen production inside Leydig cells. ये जो क्रूशल फंक्शन Leydig cells के अंदर है एंड्रोजन उत्पादन के साथ शुरू होता है। And this process is under the regulation and control of many factors, mainly LH, Hormone produce from the pituitary gland. क्या मतलब है? यह प्रोसेस जो है कई फैक्टर्स के रेगुलेशन और कंट्रोल के अधीन है। मेनली ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, जिसका शॉर्ट में नाम एलएच है, पिट्यूटरी ग्लैंड से उत्पन्न होता है और प्रचुर मात्रा में, राइट, लिपिड कंटेंट और अच्छी तरह से well developed smooth endoplasmic reticulum ऐसी विशेषताएं हैं जो Leydig cells को स्टीरॉयड उत्पादन में बहुत ही सहायता प्रदान करती हैं, एफिशिएंट बनाती हैं, राइट। द नेक्स्ट है कि with development of male embryos Leydig cell produce androgen inducing Wolffian ducts development into male urogenital structures. Male embryo के डेवलपमेंट के साथ Leydig cells male urogenital structures में वोल्फियन डक्ट्स के डेवलपमेंट को प्रेरित करने वाले एंड्रोजन का उत्पादन करती है, right. Sertoli cells female genital structures के डेवलपमेंट को रोकने वाले एंटी मुलेरियन हार्मोन का प्रोडक्शन करती है। एडल्ट में इन्फेंटाइल Leydig cells को लाइफ टाइम एंड्रोजन बनाए रखती है, एडल्ट Leydig cells द्वारा रिप्लेस कर दिया जाता है इन्हें, राइट। जैसे कि पहले हमने बताया कि Leydig cells seminiferous tubules के बाहर इंटरस्टिशियम में मौजूद है, जहां स्पर्मेटोजेनेसिस होता है। तो जर्म एंड सर्टोली सेल पर कार्य करने के लिए एंड्रोजन इंटरस्टिशियम से सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स में फैल जाते हैं, स्पर्म प्रोडक्शन को प्रेरित बनाए रखते हैं। यह बहुत ही ध्यान देने योग्य बात है कि सीरम की कंपैरिजन में टेस्टिस के अंदर टेस्टोस्टेरोन का लेवल अधिक होता है, राइट। ये बात ध्यान देना है कि सीरम की कंपैरिजन में टेस्टिस के अंदर क्या चीज़ का लेवल अधिक होता है, तो वो है टेस्टोस्टेरोन का लेवल अधिक होता है। घटे हुए intra testicular testosterone level spermatogenesis में डिफेक्ट के साथ जुड़ा हुआ होता है, राइट। सो यहाँ पे डायग्राम आपको नज़र आएगा, राइट। ये जो डायग्राम है यहाँ पे Leydig cells आपको नज़र आएंगे और आपको नज़र आएगा यहाँ पे ये जो और लाइट ब्लू कलर में है सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स है। उसके बाद आपको ये लाइट पिंक में नज़र आएगा इंटरस्टिशियल टिश्यू है एंड Leydig cells आपको नज़र आएंगे ब्लैक कलर में ये वाला पार्ट, राइट। उसके बाद ये हमारा स्ट्रक्चर हो गया। स्ट्रक्चर, इस फिगर का नाम क्या आपको ये ध्यान देना है, और फिगर का नाम है Leydig cells, seminiferous tubules, interstitial tissues show किया गया, राइट। देन आगे अगर हम चलें यहाँ से। So Leydig cell pituitary hormone, इसका नाम है हार्मोन का एलएच, यानी कि ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन द्वारा उत्तेजित होने पर टेस्टोस्टेरोन, एंड्रोस्टेनेडियोन और डिहाइड्रो एपिएंड्रोस्टेरोन यानी कि डी एच ई ए का सिक्रेशन करते हैं, right. L H cholesterol desmolase activity, यानी कि हम कह सकते हैं कि कोलेस्ट्रॉल को प्रेग्निनोलोन में बदलने से जुड़ा एक एंजाइम है, उसे क्या करता है, उसकी एक्टिविटी को बढ़ाता है, जिससे टेस्टोस्टेरोन सिंथेसिस और Leydig cells के द्वारा सिक्रेशन होता है, right. So here is a diagram Leydig cell का, राइट, कंप्लीट डायग्राम है कि स्टार्ट हम करते हैं नीचे से पहले। तो यहाँ पे आपको नज़र आएंगे violet and sky blue colour में Leydig cells हैं, राइट। उसके ऊपर आपको नज़र आएगा Sertoli cell, right, pink colour में है। उसके बाद आपको ऊपर नज़र आएगा स्पर्मेटोगोनिया ग्रीन कलर में, एंड प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट नज़र आएंगे आपको लाइट ग्रीन कलर में। सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट नज़र आएंगे आपको उसके ऊपर जस्ट ये वाला पार्ट, स्पर्मेटाइट्स स्पर्मेटिड नज़र आएंगे आपको ये इस कलर में प्रेजेंट है। एंड लास्ट में आपको नज़र आएगा स्पर्मेटोजोइड्स, जो कि ये रहा स्पर्म का एक फॉर्म है। ये है हमारा पार्ट टेस्टिस में हम देख रहे हैं। यहाँ से लेकर के यहाँ तक का जो पार्ट है ये कहलाता है सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स का पार्ट, जिसे ल्यूमेन कहते हैं। एंड ये वाला जो पार्ट है wall of the seminiferous tubules है, यहाँ से लेकर यहाँ तक का पार्ट जो है। एंड लास्ट वाला पार्ट जहाँ पे Leydig cells पाए जा रहे हैं वो है टेस्टिकुलर स्टोमा, राइट। डायग्राम का नाम आपको देख लेना है, illustration of histology of testis, Sertoli cell, spermatozoids, spermatogonia and spermatocytes, cells of Leydig, right. So ये हमारा हो गया Leydig cells का एक प्रॉपर डायग्राम, एग्जाम में आपको बनाने में हेल्प हो जाएगी यहाँ से। Then last point हमारा आता है क्लिनिकल सिग्निफिकेंस, इसका क्या इंपॉर्टेंस है। Leydig cells जो होती हैं वो अनियमित रूप से ग्रोथ करती हैं एंड इतना ज़्यादा ग्रोथ कर लेती हैं कि एक ट्यूमर के रूप में बदल जाती हैं। जैसे कि हमने पढ़ा है ना, कैंसर क्या होता है, ट्यूमर क्या होता है, तो हमने पढ़ा है कि कैंसर जो होते हैं वो कोशिकाओं का यानी कि सेल्स का अनियमित रूप से बढ़ जाना, डेवलप हो जाना कहलाता है कैंसर। तो यहाँ पे एक ट्यूमर वर्ड यूज हो रहा है, तो ट्यूमर का मतलब हमें पता है कि कोई भी सेल अगर ग्रो कर जाएगा तो वो एक ट्यूमर का फॉर्म ले लेगा। तो यहाँ पे वही चीज़ हो रही है, Leydig cells जो होती हैं वो ग्रो कर जाती हैं कैसे, अनियमित रूप से, और ट्यूमर के फॉर्म में चेंज हो जाती है। ये जो ट्यूमर होता है, राइट, यूजुअली ये कब दिखेगा हमें, दे मे बी हॉर्मोनली, ये हार्मोनल के थ्रू या हार्मोन्स के थ्रू एक्टिव होगा जैसे कि नाम है सिक्रेट कैसे होगा, टेस्टोस्टेरोन है मान लीजिए, राइट। तो टेस्टोस्टेरोन अगर अनियमित रूप से प्रोड्यूस होने लग जाए, निकलने लग जाए, तो ये ट्यूमर के फॉर्म में बदल जाएगा बाद में, राइट। देन नेक्स्ट है हमारा adreno myeloneuropathy is another example of a disease affecting the Leydig cell. So Leydig cell को अफेक्ट करने वाला एक और डिजीज है जिसका नाम है एड्रीनो माइलियो न्यूरोपैथी, राइट। इसमें होता क्या है, the patient testosterone may fall despite higher than normal levels of LH and follicle stimulating hormone FSH, right. जो टेस्टोस्टेरोन है वो फॉल हो जाता है higher than normal, right. Then lateral electrical surface stimulation therapy has been found to destroy, और इसे डिस्ट्रॉय करने के लिए इलेक्ट्रिकल यानी कि lateral electrical surface stimulation therapy को बनाया गया है, खोजा गया है, राइट। सो ये हमारा ऑफिशियल चैनल का लिंक है, आप इसे क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। एंड इसका जो नोट्स का पीडीएफ है, यानी कि ये जो पीडीएफ है ये आपको हमारे Telegram channel पे भी मिल जाएगा। एंड इसका लिंक मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से भी आप डाउनलोड कर पाएंगे। एंड हमारे WhatsApp Group में भी ये आपको लिंक, अ, मिल जाएगा, पीडीएफ मिल जाएगा, राइट। अगर आपको हमारा चे-, अ, Telegram channel नहीं पता है, राइट, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको Telegram channel ओपन करना पड़ेगा अपना, राइट। हम आपको यहाँ पे Telegram channel दिखाते हैं अपना। सो यहाँ पे हमारा है Telegram channel, राइट। यहाँ पे आपको सर्च करना है ऊपर जाकर के टेलीग्राम में Irshad Ali motivation, राइट। ये आ गया Irshad Ali motivation channel. जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे जो भी हमने अपलोड किया है नोट्स और सारी चीज़ें आपको यहाँ मिल जाएंगी, राइट। और यहाँ से आप क्लिक करके ऊपर पता कर सकते हैं हमने क्या क्या अपलोड किया है। मीडिया है, फाइल्स है, लिंक्स है। मीडिया में आपको सारा ये इमेज वगैरह वीडियो मिल जाएगा। फाइल्स में आपको सारे पीडीएफ मिल जाएंगे बुक्स के, नोट्स के, एंड आपको लिंक्स में मिल जाएगा, जो भी वीडियो के लिंक है वो मिल जाएंगे, राइट। तो इस तरीके से आप हमारे चैनल को सब्स-, अ, सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, टेलीग्राम को ज्वाइन भी कर सकते हैं। एंड हमारा WhatsApp Group है, लिंक डिस्क्रिप्शन में हम डाल देंगे, आप वहाँ से भी ज्वाइन हो सकते हैं। फाइनली अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और आप अपने टॉपिक्स बता सकते हैं कि आपको किस टॉपिक के वीडियो चाहिए, राइट। सो तब तक के लिए best of luck, thanks out for watching.